आज का हमारा टाप्रिक है राजस्तान की जलवायू जलवायू क्या होती है यह जाना हमारे लिए काफी बड़ा विशे है अगर हम देखे कि मौसम और जलवायू में क्या फर्क है तो हम किसी स्थान पर एक लंबी समय अवधी के दौरान विविन समय में विविद वायू मंडलिय दसाओं जैसे तापमान वायू दाब आदरता वर्सा वायू का वेग इन सभी की ओसत अवस्ता को उस भूभाग की जलवायू कहते है जैसे कि कहना है कहा मैंने एक लंबी अवधी लंबी अवधी बहुत जरूरी है क्योंकि अगर छोटी अवधी की बात करें कुछ महिनों की या कुछ सता की बात करें तो उसे हम मौसम कहते है और जो मौसम होता है वो बदलता रहता है तो राजस्तान की जगर हम जलवायू की बात करें तो हम कह सकते हैं कि इसकी भी कुछ विशेश्ता है जैसे कि हम राजस्तान की बात करें तो राजस्तान में हम आगर जलवायों की बात करें तो यहां पर सबसे पहले हम वर्षा की बात करें तो वर्षा की मात्रा और समय को अगर देखें तो पूर्ण रूप से और निश्चित है को बारिस होगी कोई पता ने और नियमित है यानि लगातार होती रहेगी या भीच में डैप आएगा कोई पता नहीं आज बारिस हो गई अगले पीस दिनों में बारिस में नहीं होते हैं पता नहीं एक मेंदर तक बारिस नहीं हो और तीसरी विश्यस्ता अपर या नहीं उपद हैं इसी करण यहां कहा जाता है कि राजस्तान में तीजों कुर्यों और आठ वो काल यानि हर तीसरे वर्स यहां पर सुखा और आठ वर्स यहां पर अकाल परता है। और तीसरे बाद दो साल अच्छा मौसम रहा और तीसरे बाद साल देखेंगे तो वहाँ पर सुखे केस्टिती तो यह कुछ विशेष्टा है यहाँ पर वर्षा और आध्रता का वित्रण भी असमान है हम अरावली के दक्सिनपूर्व में हडोती प्रडिस की बात करें भी देखने को मिलेगा उप आध्र भी देखने का मिलेगा यह न तो ज़्यदा सुख है और नहीं ज़्यदा आध्र है जालावाड या जो हाडोती रिजन है वहाँ पर आध्रता वाला मौसम मिलेगा अतियादरता वाला मौसम मिलेगा तो इस प्रकार से हर प्रकार की जल्वाईयों की विश्षिष्टा यहां पर पाई जाती है राज्य की लगबगर जितनी भी जो वर्सा होती है लगबर 90% वर्सा वो गर्वियों में होती है जुन जुलाई के अंत में जुलाई अगस्त और मध्य सितंबर तक पूरी की पूरी बारिष यहां पर हो जाती है और अधिकांस जो 90% वर्सा होती है वो दक्सिमी पर्षिमी मानसूर से होती है सीत काल में थोड़ी बहुत बारिष हो जाती है दो मावट कहलाती है तो भूमध्य सागर से कुछ वैस्टन डिस्टरबैंस या पर्षिमी विक्षोव जिसे कहा जाता है बहुत पर्षिमी राजस्तान में बारिष करते हैं सर्जीय के मावट कहते है तो इस प्रकार से राज इस विदाजस्तान के अंतर्गत होती है अगर हम बात करें तो जलवाई जो है हमें काफी अधिक प्रभावित करता है जलवाई को प्रभाव हमारे खान पान हमारे रहन सेन के तरीकों हमारे पहनावे हमारे मकानों के प्रकार इन सभी को प्रभावित करता है तो इस प्रकार से जो जलवायू है उसी के माध्यम से हमारे जितने भी जो आर्थिक कारी है या हमारे जो जन्जीवन है वो नियंत्रित होता है राजस्तान एक क्रसी प्रदान राजी है जहां पर क्रसी यहां की अर्थ व्यवस्ता का ब्रमुक आधार है और वहां पर जलवायू का महत्व बहुत अधिक हो जाता है क्योंकि बिना जलवायू की यहां पर क्रसी कारी कैसे संब्भ होंगे तो क्रसी कार्य में या क्रसी अधारित अर्थ व्यवस्ता होने के करण राजस्तान के लिए इसका महत्वर काफी बढ़ जाता है विबिन अन्य क्रियकलापों की बात करें जो प्रतेक्स और प्रतेक्स रूप से क्रसी पर ही नियबर रहते हैं और द्योग, व्यवस्ताय, परिवन, संचार व्यवस्ता ये सभी किसी ने किसी प्रकार से जलवायू द्वारा प्रभावित होते हैं तो इस प्रकार से राजस्तान के अर्थ व्यवस्ता में प्रवुक प्रभाव रहता है जलवायू का अब जलवायों की बात करते हैं, तो यहाँ पर दो प्रकार के समताप रिखा हैं, समान तापमान को मिलाने वाली रिखाएं, तो इन रिखाओं की स्थिति को अगर देखें, तो यह मैप आपको सूख करेगा कि जहाँ जहाँ से यह लाइन पास आउट हो रही है, तो जन्वरी के महिने में विकानेड नागोर जुझनों का जो तापमान रहता है, वो कम रहता है, इनकी अपेक्सा, जहां से यह लाइन पास होती, तो न्यून्तम तापमान जो है, वो आपको इन सभी जहाँ जहाँ से यह रिखाएं निकलती भी रिखर आ रही है, तो आपको अलग-अलग प्रकार की समताब देखाएं प्रदसित की जाती हैं, और वह आपको बताती है कि वहाँ पर जो टेंपरेचिर रहेगा, जन्वरी में जन्वरी की बात करेगा, तो जन्वरी में जेसलमेर, जूतपूर, उदैपूर, दोड़गर, भिलवड़ा, और अलवर का जो टापमान रेता है, वो लगबग-लगबग एक समान रेता है, और अगर नियूंतम टापमान की बात करें, तो देखें का बिकानीर, नागोर और जुन्जिनू के कुछ जो चित्र हैं, वहाँ का टापमान काफे कम हो जाता है, वही दूसरी तरफ, अगर हम क अंदी, कोठा, जालावार की बात करें, तो वहाँ का जो टापमान है, जन्वरी में थोड़ा अपिक्सा करता है, पस्षिमी जिलोग की अपिक्सा अधिक देखने को मिलेगा, इसी परकार से हम बात करें, जून की समताब रेखाएं, तो जून की समताब रेखाओं में तो यहां से, यानि बिका नेर का जो नदन पाठ है, या चुरू और हन्मान गड़ का जो छित्र है, वहाँ पर जो टापमान है, 42 ग्री सेंटिग्रेट तक पहुंस रहता है, जून में, वही पर हम बाड़मेर की बात करा है, बाड़मेर, जोदपूर, नागोर और चुरू इन छित्रों का जो टापमान रहता है, वह 40 ग्री सेंटिग्रेट के आसपास रहता है, जून के अंतरिकत, इसे परकार से, बाड़मेर की कुछ नीचले इससे, पाली, अजमेर, भिलवडा के छित्रों में जो टापमान रहता है, 37, 38 टिग्री के आसपास रहता है, दिरे-द परकार की समताप रहता है, पूरी की पूरी राजस्तान के अंतरिकता आपको देखने को नहीं मिलती है, आपमान में नहां पर विविदता आए, विविदता आए देखने को मिलती है, अब बात करता है, कि राजस्तान की जलवाईयों को प्रभावित करने वाले कौन को से त राजस्तान में जब इस प्रकार की जलुदय उरती है जल्वाई जो वीविद्धता जो पाई जाती है काफी अंतर देखने को मिलता है तो उसके पीछे क्या कार है तो सबसे पहले हम बात करता हैं कि राजस्तान की अक्सांसी स्कति हमें पता है कि राजस्तान का जो अक्सांसी विस्तार है 20 डिग्री तीन मिनट से लगा कर 30 डिग्री 12 मिनट उत्री अक्सांसों के मत्य है और हमें ये भी पता है कि साड़े 20 डिग्री जो उत्री अक्सांस की तो इस प्रकार से करक रेखा कि उपर का जितना भी जो हिस्सा होता है वह उपोष्ण कटी बंदेश चित्रों के अंतर गताता है इसलिए वहाँ पर तापांतर आपको अधिक देखने को मिलता है यानि वो टैंप्रेट रीजन में के अंतर गताता है यानि अगर हम कात करेक कि करक रेखा और मकर रेखा का जो बीच का जो चित्र है वह आपके आता है अगर उसलिए अभव की चित्रों में आप पहुछते हैं 23.25 से ऊपर तो ऊसे हम उपोष्ण कटी बंदेश चित्रों के अंतर गताता है तो इस प्रकार से जो अधिकान से जो उत्री भाग है वो उपोश्ट कटीपन में सामिल है तो इस प्रकार की जो अक्सान से जो भिन्नता है वो वाई मंडिली दसाओं में भी भिन्नता प्रतान करती है क्योंकि छूरियों की कीड़्णों का तृचापन किस प्रकार कर रहेगा वही तैय करता है कि भहाँ पर की जलवएं तो सीत-्रितु यानि सर्दियों की समय की जो समताप रिखाए हैं, अक्सांस रिखाओं की इस्तती के अनुसार लगबग लगबग समानतर दिखाई देती हैं, कैसे, देखेगा आप, हम सीत रिखाओं, यानि उत्री गुलार्द में सीत रिखाओं का जो समय रहता है, पूर रहता है, चन्वरी का, तो अगर हम अक्सांस रिखाओं यहाँ पर कीचे, तो आप देखेंगे, कि इन अक्सांस रिखाओं के लगबग लगबग आपके सर्वंतर, आसपास के चित्रों में आपको एक जैसे भी सिस्ता है देखने को मिलेगे, वही दूसरी तरह आप जून में देखेंगे, आपको इ गर्म चित्रों के अंतरगर रखेंगे और नहीं इसे हम साड़दर चित्रों के अंतरगर रखेंगे, तो यह इस्तती है वो प्रभावित करती है तिसी चित्र की जलवायू का, दूसरा अगर बात करा है तो वह है समुद्र से दूरी, यानि महाद्वी प्यतादिक है, जो च वह समकारी नहीं होती है, समकारी यानि जो समुद्र चित्रों जाथा गर्मी रहती है और नहीं ज़्यादा, सर्दी रहती है, समकारी जलवाई यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगे। इसलिए राजस्तान में महाढवी पे जलवाई पाय जाती है, यह एक हवाओं में यहाँ पर नमी देखने को नहीं मिलती है, अगर हम इस्थति देखें तो यह आंतरिक भाग में इस्थति होने की कारण समुद्र का समकारी प्रपाव यहाँ पर नहीं दिखाए दिता है, कचक जलवईयों की विश्विस्ताय देखने को जलते हैं तीसरा जो प्रमुक्त करक्ष्ट है वह धरातल या उच्छा वचिया रेलीफ तो राज्य का जो धरातल है वह विबिनता वाला है यहां पर उचे नीचे हर प्रकार के चातर देखने को मिलते हैं एवरेज रूप से अगर देखें, तो इसका अधिकांज जो भाग होता है, मीन सी लिवल से लगवग 370 मीटर से कम है, यानि 370 मीटर से आवरेज आपको ज़्यादा हाइड देखने को नहीं मिल लेगी, आरावली की बात करता है, तो वो तो 930 मीटर तक अवरेज आपको उचाई वले छित्र है, तो यहां के अधिकांस भाग में आपको तापमान उच मिलेगा, और आदरता आपको निम्न मिलेगी, अब उचाई का क्या फर्क पड़ता है, तो अगर हम देखें, कि हम जैसे जैसे समुद्र पतल से उचा जाएंगे, वहां पर आपको आदरता लेगी, और जहां पर आदरता अधिक होती है, वहां पर वर्षा की संभावन नहीं बढ़ती है, लेकिन उचा छित्र होने के, नहीं होने के करण, यहां पर वर्षा कम होती है, यानि मीन सी लेवल से जितना उचा होगा, वर्षा की संभावन नहीं बढ़ती है, यही करण है कि यहाँ पर माउंट अबू में आपको अधिक वर्षा देखने को मिल सकती है जहलावाड में आपको अधिक वर्षा देखने को मिलती है उद्यपूर में भी अच्छी बारिस होती है लेकिन दूसरे जितने भी जो जिल्ले हैं वहाँ पर बारिस कम देखने को मिलती हैं। तो अरावली के पस्सिम का अधिकान सित्र 300 मीटर से भी कम उचा है। उत्तरपूर में जाए हैं तो गरतपूर और उसके आसफास का सित्र मही नदी से या नदी का जो मैदान है, जिससे चपन का मैदान कहा जाता है। उसकी उचाए कम है। तो यहाँ पर तापमान जो है लगबग एक जैसी वी से इस्ताई देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करते हैं अरावली पहाडी या अरावली सेडियों की स्तती। अरावली पहाडी माला की स्तती को देखें तो यह दक्सिन पस्चिम से उत्तर पूरु की और है। यही कारण है कि अरव सागर से आने वाली जो दक्सिन पस्चिमी मानसुन की चुपावने हैं वो इसके समाना अंतर बैती हुई बीना पारिस की हुए आगे बढ़ जाती है। यही कारण है कि रज्य का जो पश्यमी भागे वो सुस्क रहता है और वहां पर बारिस नहीं होती है आगे बढ़ता है दरातल की उचाई दरातल की उचाई का हमने वैसे डिसकास कर गया है कि लगबग 370 मीटर से कम नीचा है से नीचा है तो माउंट आबू का जो तापमान है वह सर्दियों में सुन्य दिगरी तक पहुंच जाता है लेकिन जपूर की तापमान की बात करें तो वह पांच दिगरी से से कम बहुत कम पहुंचता है कि पस्ची में बारिस कम होती है तो इस परकार से समुद्र तल से उंची भूमी पर आपको गर्मी में भी अधिक तापमान नहीं मिलता जैसे माउंट अबू की बात करें और वहीं जमाव बिंदू तक ही पहुंच दता है सर्दियों मैदानों में समुद्र तल से उंचा ही क कम होने की करार वहां पर तापमान मांतर नहीं देखने को मिलता इसे परकार से अन्यत्तार को कहते कर प्रकतिक वनस्पति की विद्यमानता को भी अगर कहे तो यहां पर प्रकतिक वनस्पति है तो यहां पर तापमान अधिक रहता है और आदिता में यहां पर कम ही पाई जा को मिलता है तो इस प्रकार की विशेशता है राजस्तान की जलवायू को अंतरगत हमें देखने को मिलती है यह वो कारक है तो राज्य की जलवायू को प्रभाविद करता है